गढ़चिरौली जिले में अपनी उत्कृष्ट बाजार लाइन के लिए प्रसिद्ध शहर वडसा हाल ही में एक अलग ही नाम को लेकर आया है। वडसा मुख्यालय और तहसील के ग्रामीण गांवों में सट्टेबाजी का धंधा खुलेआम चल रहा है। वडसा तालुका में सट्टे का बाजार फल फूल रहा है।
इस बारे में INBCN News ने खबर दी थी कि इस गैरकानूनी धंधे पर लगाम लगाई जानी चाहिए। बहरहाल संबंधित ठेकेदार यह खबर लिखने वाले संवाददाता को पकड़कर 10-12 लोगों को लेकर डराने धमकाने की धमकी अपने परिजनों से प्रसारित कर रहे हैं। यह भी कहा जाता है कि वडसा के कुछ लोग और एक नौजवान आरमोरी से वडसा जाकर ये गुप्त रूप से यह गैरकानूनी धंधा कर रहा है। INBCN News की इस खबर से वडसा के सट्टे बाजार में हड़कंप मच गया है। इसमें किस बड़ी हस्ती का साथ है? सारा धंधा संबंधित विभाग के सहकारी से तो होता नहीं है। इस तरह के सवाल उप सवाल जनता में निर्माण किए जा रहे हैं। कहा जा रहा है कि ठेकेदार निडर हो गया है क्योंकि यह व्यवसाय बहुत कम समय में अधिक पैसा कमा कर देने वाला है, लेकिन इसमें लिप्त हुए गरीब लोग गरीबी की राह पर हैं। वडसा मुख्यालय और ग्रामीण क्षेत्रों में लोग गरीबी की कगार पर हैं। कम समय में अधिक पैसा कमाने के लालच में लोग सट्टा लगा रहे हैं और अपने घर की आर्थिक परिस्थिति खराब कर रहे हैं। भारतीय संविधान के चौथे स्तंभ को ही दबाने की कोशिश की जाएगी तो सच्चाई सामने लाएगा कौन? इनको समर्थन किसका? ऐसे कई मुद्दे अब तालुका में चर्चा का विषय बन गए हैं और पूरे धंधे को जड़ से खत्म करके ठेकेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की मांग अब जोर पकड़ रही है और जनता इस बात पर भी ध्यान दे रही है कि संबंधित विभाग इस विषय को लेकर इन गब्बर ठेकेदारों के ऊपर क्या कड़ा कदम उठाती है। लेकिन शुभ अंक लगाने का आह्वान करने वाला वो ठेकेदार कौन? हालांकि यह एक रहस्य है। आरमोरी से INBCN News के लिए हरेंद्र मडावी की रिपोर्ट।